प्रश्न सत्रह, किसी कोण ए ओ बी के अंदर एक बिंदु P है। P बिंदु से किरण ओ ए तथा ओ बी पर गिराए गए लंब बराबर हैं। सिद्ध कीजिए कि रेखा ओ पी कोण ए ओ बी को समद्विभाजित करती है। प्रश्न सत्रह, तो कह रहा है किसी कोण ए ओ बी, तो पहले एक कोण ए ओ बी बना लेते हैं इस तरह से। तो ये है ए ओ बी, ए ओ बी क्या है, कोण है। तो कह रहा है किसी कोण ए ओ बी के अंदर बिंदु P है, यानी यहाँ पे मान लेते हैं P बिंदु है, ठीक है, अंदर एक बिंदु है तो इस कोण के अंदर बिंदु P है। तो देखिए इस कोण के अंदर P बिंदु है, P बिंदु से किरण ओ ए, P बिंदु से किरण ओ ए तथा ओ बी पर गिराए गए लंब। अब देखिए ओ ए से P बिंदु पे एक लंब गिराया गया है इस तरह से। P बिंदु से किरण ओ ए तथा ओ बी पर गिराए गए लंब। अब देखिए P बिंदु से ओ ए पर लंब गिराया गया है और ओ बी पर भी इस तरह। P बिंदु से किरण ओ ए तथा ओ बी पर गिराए गए लंब बराबर हैं, यानी ये जो लंब है ये बराबर है, ठीक है, ये दिया हुआ है। सिद्ध कीजिए कि रेखा ओ पी, सिद्ध कीजिए कि रेखा ओ पी, देखिए ओ पी को मिला लेते हैं, कोण ए ओ बी को समद्विभाजित करती है, कोण ए ओ बी को समद्विभाजित करती है, यानी इस कोण को ये रेखा ओ पी जो है समद्विभाजित करती है, यानी बराबर बराबर भाग में बांट रही है इस कोण को। ये सिद्ध करना है कि ये कोण बराबर ये कोण, ठीक है। तो कोण यहाँ पे Q लिख लेंगे और यहाँ पे R, तो कोण हो गया पी ओ क्यू बराबर पी ओ आर हमें सिद्ध करना है। देखिए कोण पी ओ क्यू यानी ये कोण पी ओ क्यू, ये जो कोण है इसके बराबर किसको सिद्ध करना है, तो पी ओ आर को, यानी ये जो कोण है, ठीक है। तो हम लिखेंगे पहले दिया है, तो क्या क्या दिया है, तो दिया है कि पी क्यू दिया है पी क्यू लंब है ओ ए पर, पी क्यू लंब है ओ ए पर, ये दिया हुआ है। देखिए पी क्यू ओ ए पर लंब है, यानी नब्बे डिग्री का कोण बना रहा है दोनों तरफ, ठीक है। तो पी क्यू जो है ओ ए पर लंब है, ये जो ओ ए है उस पर पी क्यू लंब है, क्योंकि क्या प्रश्न में दिया हुआ था कि पी बिंदु से किरण ओ ए तथा ओ बी पर गिराए गए लंब, तो पी बिंदु से ओ ए पर कौन सा लंब गिराया गया है, पी क्यू, तो पी क्यू जो है ओ ए पर लंब है, ठीक है। तो इस तरह लिख लेंगे। फिर पी आर, पी आर किस पे लंब है, तो पी आर जो है ओ बी पर, पी आर लंब है ओ बी पर। देखिए पी आर जो है ओ बी पर लंब है, ठीक है, यानी दोनों तरफ नब्बे नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है। तो इसका मतलब हुआ कि किसी एक तरफ नब्बे डिग्री का कोण हो रहा है, तो रैखिक युग्म से दोनों तरफ हो गया, क्योंकि एक सीधी रेखा पे 180 डिग्री का कोण होता है, तो देखिए लंब है तो 90 डिग्री का कोण बन रहा है, तो इस तरह लिख लेंगे। तो किसी एक तरफ भी 90 डिग्री लिख लेंगे, तो इसका मतलब हुआ कि इस तरफ भी 90 डिग्री का ही कोण बनेगा, क्योंकि सीधी रेखा पे 180 डिग्री का कोण होता है। तो रैखिक युग्म से दोनों तरफ कितना हो गया 180 डिग्री, दोनों तरफ का कोण जोड़ेंगे तो, तो एक तरफ 90 तो दूसरा तरफ भी 90 होगा। तो ये दोनों दिया हुआ है। और क्या दिया हुआ है, अब कह रहा है कि P बिंदु से किरण OA तथा OB पर गिराए गए लंब बराबर है, यानी PQ बराबर है PR के। ये जो लंब गिराया गया है P बिंदु से OA और OB पर, ये दोनों क्या है, बराबर है। तो लिखेंगे PQ बराबर PR, PQ बराबर PR, ये दिया हुआ है। तो हमें क्या सिद्ध करना है, अब उसको लिख लेते हैं। सिद्ध करना है कोण P O Q, P O Q बराबर कोण P O R, P O R. तो क्या सिद्ध करना है कि ओ पी कोण ए ओ बी को, ओ पी जो है कोण ए ओ बी को यानी ये पूरा कोण को समद्विभाजित करती है। तो ओ पी जो है इस कोण को समद्विभाजित कर रही है, ये हमें सिद्ध करना है। यानी कोण पी ओ क्यू बराबर, तो पी ओ क्यू बराबर पी ओ आर कोण, देखिए कोण पी ओ क्यू यानी ये जो कोण है और कोण पी ओ आर, ये दोनों को बराबर सिद्ध कर देंगे तो हो जाएगा। ओ पी कोण ए ओ बी को समद्विभाजित कर रही है। देखिए कोण ए ओ बी यानी इस पूरा कोण को ओ पी क्या कर रही है, समद्विभाजित। तो क्या सिद्ध करना है, कोण पी ओ क्यू बराबर कोण पी ओ आर। तो लिखेंगे अब प्रमाण, त्रिभुज P O Q, P O Q और त्रिभुज पी ओ आर में। तो अब दोनों त्रिभुज में देखते हैं, ठीक है। त्रिभुज पी ओ क्यू यानी इस त्रिभुज में और त्रिभुज पी ओ आर यानी इस त्रिभुज में, तो दोनों त्रिभुज को अगर सर्वांगसम सिद्ध कर दिए तो कोण, ये दोनों कोण भी बराबर हो जाएगा आपस में, ठीक है। तो यही सिद्ध करना है। तो त्रिभुज पी ओ क्यू और त्रिभुज पी ओ आर में क्या क्या है बराबर, कोण O Q P, O Q P बराबर कोण O R P, O R P. तो क्यों होगा, तो लिखेंगे प्रत्येक 90 डिग्री। तो कोण देखिए त्रिभुज पी ओ क्यू और त्रिभुज पी ओ आर में कोण ओ क्यू पी बराबर कोण ओ आर पी होगा। कोण ओ क्यू पी 90 डिग्री का कोण है और कोण ओ आर पी ये भी देखिए 90 डिग्री का कोण है, क्योंकि पी क्यू जो है ओ ए पर लंब है और पी आर ओ बी पर लंब है, तो नब्बे नब्बे डिग्री का कोण हो गया दोनों, तो दोनों आपस में बराबर हो गया क्योंकि दोनों 90 डिग्री का कोण है।
क्योंकि लंब है इसलिए नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है, तो ये दोनों बराबर हो जाएगा। तो कोण ओ क्यू पी बराबर कोण ओ आर पी, ठीक है। इस कोण को क्या कहेंगे, कोण ओ आर पी, और इस कोण को कहेंगे ओ क्यू पी। तो इस तरह लिख लेंगे। अब लिखेंगे ओ पी, ओ पी या पी ओ लिख सकते हैं। तो पी ओ बराबर पी ओ, क्यों? तो दोनों त्रिभुज में है पी ओ भुजा, यानी दोनों मौजूद है, तो लिखेंगे उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ पी ओ बराबर पी ओ। तो त्रिभुज पी ओ क्यू में भी देखिए पी ओ भुजा है, और त्रिभुज पी ओ आर में भी पी ओ है, ठीक है। तो ये दोनों त्रिभुज में मौजूद है पी ओ, तो पी ओ बराबर पी ओ लिख लेंगे। अब तीसरा में प्रश्न में दिया हुआ है पी क्यू बराबर पी आर, देखिए पी क्यू बराबर पी आर ये दिया हुआ है, ठीक है। ये दोनों लंब क्या है, बराबर है, ये दिया हुआ है प्रश्न में ही। देखिए पी क्यू बराबर पी आर, तो अब लिखेंगे यहाँ पे पी क्यू बराबर पी आर, क्यों? तो दिया है, दिया है। अब देखिए तीन चीज मिल गया है, ठीक है। तो अब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम लिख लेंगे। तो लिखेंगे अतः त्रिभुज P O Q, P O Q सर्वांगसम है त्रिभुज पी ओ आर के। तो कौन सा नियम से? तो ये नियम हो गया, देखिए समकोण और ये कर्ण हुआ, क्योंकि त्रिभुज पी ओ क्यू में एक कोण क्या है, समकोण है, यानी नब्बे डिग्री का है। तो त्रिभुज पी ओ क्यू क्या हो गया, समकोण त्रिभुज। तो समकोण त्रिभुज में क्या क्या चाहिए, एक तो एक तो नब्बे डिग्री होगा ही क्योंकि समकोण है, और एक कर्ण। तो देखिए ओ पी क्या है, कर्ण है, क्योंकि समकोण के सामने भुजा को क्या कहते हैं, कर्ण। तो ओ पी ओ पी बराबर है, तो समकोण कर्ण और कोई एक भुजा, तो देखिए या तो ये भुजा बराबर हो या ये, तो समकोण और कर्ण और भुजा, ठीक है, तीन चीज चाहिए। एक तो समकोण यानी कोई एक कोण नब्बे डिग्री होना चाहिए, फिर कर्ण यानी समकोण के सामने वाला भुजा, और कोई एक भुजा, या तो ये भुजा या ये भुजा बराबर हो, तो कोई एक भुजा चाहिए। तो समकोण कर्ण भुजा, समकोण कर्ण भुजा सर्वांग समता से, सर्वांग समता से क्या हो जाएगा, त्रिभुज पी ओ क्यू और त्रिभुज पी ओ आर सर्वांगसम। तो इसको लिख लेंगे आर एच एस नियम, इंग्लिश में क्या लिख लेंगे, आर एच एस नियम संक्षेप में। तो आर मतलब हो गया राइट एंगल यानी नब्बे डिग्री, एच मतलब हो गया हाइपोटेन्यूज यानी कर्ण, और एस मतलब हो गया कोई भुजा, एस मतलब साइड, ठीक है। तो समकोण कर्ण भुजा, तो समकोण कर्ण भुजा से ये दोनों त्रिभुज क्या हो गया, सर्वांगसम। अब हम जानते हैं कि कोई भी दोष मतलब कोई भी सर्वांगसम त्रिभुज में जो संगत भाग है वो बराबर हो जाता है। तो देखिए जो बचा हुआ है वो बराबर हो जाएगा, यानी ये कोण ये कोण के बराबर, ये कोण हो जाएगा इस कोण के बराबर, ठीक है, और ये भुजा हो जाएगा इस भुजा के बराबर, क्योंकि ये दोनों त्रिभुज क्या सिद्ध हो गया, सर्वांगसम। तो जो बचा हुआ संगत भाग है उसको भी बराबर कर देंगे। तो हमें बस ये पूछ रहा था कि ओपी कोण ए ओ बी को समद्विभाजित करती है, यानी इस कोण को और इस कोण को बराबर सिद्ध करना है, तो बस यही दोनों लिख लेंगे। तो लिखेंगे अतः, अतः कोण P O Q, P O Q बराबर कोण पी ओ आर, क्यों, तो सी पी सी टी यानी corresponding part of congruent triangle, यानी संग सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग क्या होता है, बराबर। तो कोण पी ओ क्यू बराबर कोण पी ओ आर। अब देखिए कोण पी ओ क्यू को लिख सकते हैं, पी ओ क्यू को क्या लिख सकते हैं, कोण ए ओ पी। तो कोण पी ओ क्यू को लिख सकते हैं कोण ए ओ पी, और कोण पी ओ आर को लिख सकते हैं कोण बी ओ पी।
बी ओ पी। तो कोण पी ओ क्यू, देखिए पी ओ क्यू यानी इस कोण का नाम हम दे सकते हैं कोण ए ओ पी, इसको लिख सकते हैं इस तरह से। देखिए ए ओ पी इस कोण को बोल सकते हैं, और कोण पी ओ आर को लिख सकते हैं कोण बी ओ पी, इस तरह से, ठीक है, एक ही बात है। या इस कोण को, ये जो कोण है इसको बोले पी ओ आर या बी ओ पी, एक ही बात है। उसी तरह इस कोण को बोले पी ओ क्यू या ए ओ पी, एक ही बात है। तो कोण ए ओ पी बराबर कोण बी ओ पी हो जाएगा। तो लिख लेंगे अतः, अतः ओ पी कोण ए ओ बी को समद्विभाजित करती है। अतः ओ पी कोण ए ओ बी को समद्विभाजित करती है, क्योंकि ये दोनों कोण बराबर हो गया, ठीक है। तो ओ पी जो है कोण ए ओ बी को समद्विभाजित कर रही है। तो देखिए ये, ये जो कोण है इस कोण के बराबर ये, ये जो कोण है ये आ गया है। तो ओ पी क्या कर रहा है, कोण ए ओ बी को समद्विभाजित, यानी इस पूरा कोण को ओ पी जो है समद्विभाजित कर रहा है। तो यही सिद्ध करना था, तो इस तरह इसको हल करेंगे।